हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड एंड फोर्थ के सब्जेक्ट मैथमेटिक्स के नेशनल अचीवमेंट सर्वे टेस्ट को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दिया गया है। तो शुरू करते हैं। The difference in place value of digit seven in seven zero seven five is. बच्चों यहाँ पर जो नंबर दिया गया है उसमें सेवन की हमें प्लेस वैल्यू बतानी है। तो बच्चों यहाँ पर नंबर है सेवन जीरो सेवन फाइव। तो बच्चों सेवन फाइव इसमें सेवन की जो वैल्यू है वो कितनी है? सेवन। तो बच्चों सेवन के आगे कितनी डिजिट है? वन। तो बच्चों हम सेवन के आगे एक जीरो लगाएंगे। It means इस सेवन की प्लेस वैल्यू है सेवेंटी। अब बच्चों इसकी बताएंगे, इस सेवन के आगे कितनी डिजिट है? थ्री। तो बच्चों यहाँ पर हम थ्री जीरो लिखेंगे। It means इस सेवन की वैल्यू है सेवन थाउजेंड। अब बच्चों क्या करेंगे हम इसके डिफरेंस को बताने के लिए सेवन थाउजेंड में से सेवेंटी को माइनस कर देंगे। तो बच्चों जब हम सेवेंटी को माइनस कर देंगे तो कितना बचा? Six thousand nine hundred thirty. तो बच्चों इन दोनों डिजिट की प्लेस वैल्यू में जो डिफरेंस है वो है six thousand nine hundred thirty. तो इसके सी ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है how many rectangles are there in the picture given below. नीचे दी गई पिक्चर में कितने रेक्टेंगल्स हैं? तो बच्चों आप देख सकते हैं number one, two, three and four. तो बच्चों इसमें फोर रेक्टेंगल्स हैं, तो इसके डी ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है the successor of largest three digit number एक। बच्चों यहाँ पर तीन अंकों की जो सबसे बड़ी संख्या है उसके सक्सेसर को लिखना है। तो बच्चों लार्जेस्ट थ्री डिजिट नंबर है नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। तो बच्चों इसके आगे कौन सी संख्या आती है? वन थाउजेंड। तो इसका सक्सेसर नंबर है वन थाउजेंड। तो बच्चों ए ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। नेक्स्ट है the greatest four digit number formed by using the digits four three zero two is. बच्चों यहाँ पर ये जो डिजिट्स दी गई इनका यूज़ करके चार डिजिट की सबसे बड़ी संख्या बनानी है। तो बच्चों कोई भी बड़ी संख्या ग्रेटेस्ट नंबर बनाने के लिए हम दी गई जो डिजिट हैं उन्हें किस तरीके से लिखते हैं? डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखते हैं। सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या लिखते हैं, उसके बाद छोटा अंक, उससे छोटा और सबसे बाद में जो सबसे छोटा अंक होता है उसे लिखते हैं। तो बच्चों इससे बनने वाली ग्रेटेस्ट फोर डिजिट नंबर है फोर थाउजेंड थ्री हंड्रेड ट्वेंटी। तो बच्चों इसके ए ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। अब है question number five, the difference between the greatest number of three digit. बच्चों तीन अंकों की जो सबसे बड़ी संख्या है उसके बीच में and the least number of four digit is, और चार अंकों की जो सबसे छोटी संख्या है उसके बीच में आप अंतर बताइए। तो बच्चों लीस्ट फोर डिजिट नंबर कितना है?
It means चार अंकों की सबसे छोटी संख्या है one thousand. Greatest three digit number है नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। हम वन थाउजेंड में से नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन को माइनस कर देंगे तो कितना बचता है one. It means difference is one. तो इसका ए ऑप्शन जो है इस पर सही का निशान लगाएंगे। Next is Ram has one hundred seventy two red pins. Ram के पास एक सौ बहत्तर लाल पिन्स हैं and one forty eight black pins, और उसके एक और उसके पास एक सौ अड़तालीस काली पिन हैं। How many more red pins than black pins does he has. उसके पास कितनी लाल पिन काली पिनों से ज़्यादा हैं। तो बच्चों इसके लिए क्या करेंगे, वन हंड्रेड सेवेंटी टू में से हम वन हंड्रेड फोर्टी एट को माइनस कर देंगे। तो बच्चों यहाँ टू है, टू में से एट माइनस नहीं हो सकते, तो हम सेवन में से एक बोरो ले लेंगे। कितने हो गए ट्वेल्व, ट्वेल्व में से एट माइनस करें तो कितने बचे फोर, यहाँ पे बचे सिक्स, सिक्स में से फोर माइनस किए तो कितने बचे टू, वन में से वन माइनस किया जीरो। तो बच्चों आंसर कितना आया ट्वेंटी फोर। तो उसके पास twenty four red pins extra हैं। तो बच्चों इसके डी ऑप्शन पर सही का निशान लगाएंगे। How many times of sixty is three hundred sixty. बच्चों यहाँ पर बताना है सिक्सटी को कितने टाइम्स काउंट करें थ्री हंड्रेड सिक्सटी आंसर लाने के लिए। तो बच्चों हम सिक्सटी को कितने बार करेंगे six time. Sixty into six equal three hundred sixty, it means six times. तो इसका बी ऑप्शन जो है ये सही है। Now question number eight, fill in the missing numbers. बच्चों यहाँ पर मिसिंग नंबर फिल करना है। Eight hundred nine plus one thousand five hundred thirty two मिलाकर कितने होते हैं, तो प्लस कर लेंगे। कितने हुए बच्चों two thousand three hundred forty one. अब बच्चों क्या करेंगे, इसमें से हम एट हंड्रेड नाइन ये जो नंबर दिया गया है इसे माइनस कर लेंगे। तो बच्चों माइनस करने पर कितना आंसर आता है one thousand five hundred thirty two. तो बच्चों यहाँ पर क्या आएगा, जहाँ पर क्वेश्चन मार्क है one thousand five hundred thirty two. तो इसका डी ऑप्शन जो है ये सही है। अब है बच्चों question number nine, if we divide a number by itself. यदि हम किसी भी नंबर को इसी से, it means उसी नंबर से डिवाइड करते हैं, the quotient we get is, तो उसका बच्चों जो भागफल होगा वो क्या होगा। तो बच्चों क्या होगा, एग्जाम्पल ले लीजिए, कोई भी आप डिजिट ले सकते हैं, जैसे कि नाइन है, नाइन को नाइन से ही डिवाइड करते हैं तो कितना आएगा नाइन वन जार नाइन। तो बच्चों आंसर है वन। तो इसका बी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट है find the perimeter of the given diamond. बच्चों यहाँ पर दिए गए इस डायमंड का आपको पैरामीटर बताना है। तो बच्चों यहाँ पर इस डायमंड की चारों भुजाएं दी गई हैं फोर सेंटीमीटर की।
तो बच्चों जब हम किसी भी शेप का पैरामीटर निकालते हैं तो जो उसकी भुजाएं होती हैं उन्हें हम प्लस कर लेते हैं। तो बच्चों फोर सेंटीमीटर, तो चार भुजाएं हैं तो हम फोर टाइम जो है फोर को प्लस कर लेंगे तो कितना आता है sixteen centimetre. It means the perimeter of the given diamond is sixteen centimetre. तो इसका बी ऑप्शन सही है। Now question number eleven, how many five rupees notes can one get for rupees five hundred. पाँच सौ रुपये में कितने पाँच के नोट आ जाएंगे? तो बच्चों इसके लिए क्या करेंगे हम फाइव हंड्रेड को फाइव से डिवाइड करेंगे तो बच्चों आंसर क्या आया वन हंड्रेड। या फिर इस तरीके से भी कर सकते हैं, फाइव को हम हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आंसर आया फाइव हंड्रेड। इट मीन्स हमें हंड्रेड फाइव रुपीज़ के नोट की ज़रूरत होगी। तो इसका ए ऑप्शन जो है इसका आंसर है। नेक्स्ट है if you divide thirty chocolates equally among ten children, यदि आप तीस चॉकलेट्स को दस बच्चों के बीच में बराबर बांटते हैं, each child will get chocolates, तो प्रत्येक बच्चे को कितनी चॉकलेट मिलेंगी? तो बच्चों इसके लिए क्या करेंगे हम थर्टी को टेन से डिवाइड कर देंगे तो कितना आंसर आया थ्री। इट मीन्स प्रत्येक बच्चे को तीन चॉकलेट्स मिलेंगी। तो इसका ऑप्शन नंबर सी जो है ये सही है। अब है question number thirteen, which number among the following is divisible by ten. इनमें से कौन सा नंबर जो है वो टेन से पूरा पूरा डिविजिबल है? तो बच्चों यहाँ पर फर्स्ट है one thousand two hundred fifty three, next है फोर थाउजेंड फाइव, नेक्स्ट है टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड और बच्चों डी ऑप्शन है नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन। तो बच्चों इसका सी ऑप्शन जो सही है, बच्चों कोई भी नंबर जिसमें लास्ट में ज़ीरो आता है वो टेन से डिविजिबल होता है, तो इसका सी ऑप्शन जो है ये सही है। अब है question number fourteen, if the cost of one pencil is two point fifty rupees, यदि एक पेंसिल का मूल्य दो रुपये पचास पैसे हैं, find the cost of four such pencils. तो बच्चों ऐसी चार पेंसिल्स के कितने पैसे होंगे? तो इसके लिए हम क्या करेंगे टू पॉइंट फिफ्टी को फोर से मल्टीप्लाई कर देंगे तो बच्चों कितना आंसर आता है ten. It means cost of four pencils is ten rupees. तो इसका बी ऑप्शन सही है। अब है बच्चों question number fifteen, the number of sides of a quadrilateral is. एक चतुर्भुज में कितनी साइड्स होती हैं? तो बच्चों चतुर्भुज में कितनी साइड्स होती हैं फोर। तो इसका ए ऑप्शन जो है वो सही है, इस पर निशान लगाएंगे। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.